जब एक मेडिकल स्टूडेंट पहली पहली बार मरीज़ देखना शुरू करता है तो ये नेचुरल टेंडेंसी होती है कि आपने मरीज़ की तकलीफ़ सुनी और सीधे फ़िज़िकल एग्जामिनेशन शुरू कर दिया कि हम देखें किस बीमारी का साइन इसमें हमें मिल रहा है। लेकिन यहीं पे सावधानी बरतने की ज़रूरत है कि पेशेंट की हिस्ट्री लेनी है डिटेल में, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक आप एग्जामिनेशन शुरू ना करें जब तक आपकी हिस्ट्री ख़त्म ना हो जाए। क्यों? क्योंकि एक डिटेल्ड और लॉजिकली हिस्ट्री आपने अगर ली है तो आपके दिमाग में पहले से ही एक लिस्ट बननी शुरू हो जाएगी उन बीमारियों की जो कि इसको हो सकती हैं, कि क्या सिम्टम है, कैसे बढ़ा, कैसे कम हुआ, तो कौन कौन सी डिज़ीज़ पॉसिबल है कि इसको हो सकती है। तो जब तक आप फ़िज़िकल जाँच पे पहुँचते हैं, तब तक आपके दिमाग में ऑलरेडी एक लिस्ट बन चुकी होती है। तो अगर आपने हिस्ट्री ठीक से ली है तो जब आप जाँच शुरू करते हैं तो उसमें आप सीधे वही साइंस को देखते हैं पहले, जो आपके दिमाग में बीमारियों की लिस्ट आई है। तो इस प्रकार आप कोई भी फ़िज़िकल फाइंडिंग मिस नहीं करेंगे। और दूसरा, आप जो इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर करेंगे, वो भी उनके हिसाब से होंगी जो आपके दिमाग में लिस्ट बनी है और एग्जामिनेशन के बाद वो लिस्ट और भी रिफाइन हो गई है। तो आप स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर करेंगे और जब उसकी रिपोर्ट पढ़ेंगे तो आप उस हिसाब से पढ़ेंगे, अगेन आपकी कोई फाइंडिंग मिस नहीं होगी। इसलिए कहते हैं कि Clinical History टेकिंग एक कला है, जिसमें आपको सोशल स्किल और ऑब्वियसली मेडिकल नॉलेज दोनों कंबाइन होती हैं। सोशल स्किल इसलिए क्योंकि आप उससे क्वेश्चंस पूछते हैं, उनमें से कुछ निजी क्वेश्चन हो सकते हैं और आप उससे सारी इन्फॉर्मेशन ले पाते हैं कि नहीं। और मेडिकल नॉलेज तो टाइम के साथ आपकी बढ़ती ही जाती है। जैसे जैसे आप किताबें पढ़ते हैं, आप ऊपर के ऊपर सेमेस्टर में जाते जाते हैं, लेक्चर अटेंड करते हैं, तो आपकी मेडिकल नॉलेज बढ़ती जाती है। शुरू शुरू में इसलिए ये ज़रूरी है कि आप एक सही तरीके से हिस्ट्री लें और एक कोई प्रिंटेड फॉर्मेट यूज़ करें हिस्ट्री टेकिंग का, जिसमें सारी कैटेगरीज दे रखी हूँ। हर एक कैटेगरी के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है पेशेंट से, जिससे कि आपका कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो और डायग्नोसिस गलत ना हो जाए। ऐसा एक format I hate P S M dot com पे आपको मिलेगा। इसमें यह है कि आपने सारी किस हिस्ट्री रिकॉर्ड कर ली, हर एक कैटेगरी में आपने रिकॉर्ड कर ली। हो सकता है कि आपको आधी बातें अभी नहीं समझ में आ कि हम ये क्यों पूछ रहे हैं, लेकिन ये वाली हिस्ट्री आपकी कोई सीनियर अगर पढ़े तो हो सकता है उसके दिमाग में डायग्नोसिस ही बन जाए, क्योंकि उसको ऑलरेडी काफी क्लिनिकल एक्सपीरियंस है और मेडिकल नॉलेज है। पर शुरुआत में आपको ये जरूरी है देखना है कि आप कोई भी कैटेगरी के अंतर्गत जो इन्फॉर्मेशन आती है वो मिस ना करें।
पहला स्टेप है पेशेंट की सोशो डेमोग्राफिक डेटा मतलब उसके बारे में जानकारी। पहले उसका नाम नाम से ही आपको पता लग सकता है कई बार कि वो देश के किस हिस्से से आया है या उसका क्या रिलीजन है। किसी हिस्से के हिस्से में कोई बीमारी ज़्यादा होती है, जैसे कोई एक बच्चा लंबे बुखार के साथ आया है तो अगर वो ऐसी स्टेट से आया है जहाँ की काला आजार ज़्यादा है तो उसको मोस्ट लाइकली काला आजार होगा। और अगर वो ऐसी स्टेट से आया है जहाँ पे मलेरिया ज़्यादा होता है तो उसका जो क्रॉनिक फीवर है वो हो सकता है मलेरिया की वजह से हो। दूसरा उसकी उम्र, क्योंकि बचपन में अलग तरह की बीमारी होती है, जैसे कि कंजेनिटल बीमारी ज़्यादा लाइकली है, थोड़े बड़े बच्चे में न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर हो सकता है या वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज हो सकती है, और बड़े लोगों में दूसरी बीमारियाँ होती हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं उनमें कैंसर होने का ज़्यादा तकलीफ हो सकती है। जैसे एक लंबी खांसी के साथ कोई मरीज है, अगर वो 40 साल का स्मोकर है तो आप सोचोगे इसको शायद सीओपीडी है, और अगर वो 70 साल का बुजुर्ग है तो आपके दिमाग में सबसे पहले आएगा कि इसको कार्सिनोमा तो नहीं है लंग का या लैरिंक्स का। फिर है पेशेंट का जेंडर। कुछ बीमारियाँ मेल्स में ज़्यादा होती हैं, आप मर्दों में ज़्यादा होती हैं, जैसे कि heart disease, X linked diseases, liver cirrhosis वगैरह। कुछ बीमारियाँ औरतों में ज़्यादा होती हैं, जैसे कि आयरन डिफिशियंसी की वजह से एनीमिया या auto immune disorders, thyroid disorders. कुछ बीमारियाँ जैसे कि hyperplasia of prostate, ectopic pregnancy, ये किसी एक जेंडर में ही होती हैं। उसके अलावा आपको ये भी रूल आउट करना है कि जो मरीज है वो अगर फीमेल है तो प्रेग्नेंट तो नहीं है, क्योंकि कोई कोई ट्रीटमेंट प्रेगनेंसी में नहीं दिया जाता। फिर उसका रिलीजन, जैसे कि अब हमने बात की कि कुछ रिलीजियस प्रैक्टिसेस ऐसी होती हैं जिसकी वजह से बीमारी कम या ज़्यादा होने का अंदेशा होता है। फिर उसका मैरिटल स्टेटस, क्या वो शादीशुदा है या तलाकशुदा है वगैरह, क्योंकि अगर उसके स्पाउस में भी उसी तरह के सिम्टम हैं या घर में औरों को, तो आप ये सोच सकते हो कि शायद घर में जो प्रैक्टिस होती है उसी में ही कोई रिस्क फैक्टर है। उसके अलावा जब आप ट्रीटमेंट उसका सोचोगे तो आपको बात दिमाग में रखनी होगी कि ये शादीशुदा है कि नहीं, उसके हिसाब से हम किस प्रकार से उसको ट्रीटमेंट दें। फिर उसका घर का पता, ऑब्वियसली इसमें फिर वही बात है कि वो कहाँ रहता है, इससे आपको ये पता चलेगा कि वहाँ पे कौन सी बीमारी होने के चांस ज़्यादा हैं। जैसे कि शहर में रहने वाले व्यक्ति को स्ट्रेस रिलेटेड डिजीजेज ज़्यादा हो सकती हैं, जैसे diabetes, ischaemic heart disease, hypertension, और गाँव में रहने वालों को ज़्यादातर गॉइटर, फ्लोरोसिस ये ज़्यादा हो सकता है, स्पेशली अगर वो एंडेमिक एरिया से आए हैं तो।
फिर है ऑक्यूपेशन, वो क्या काम करता है, क्योंकि कुछ ऑक्यूपेशन ऐसी होती हैं जिससे कोई ऑक्यूपेशन की वजह से बीमारी हो सकती है। जैसे कि आप बैठ के डेस्क पे बैठे रहने का काम करते हैं तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज होने का चांस बढ़ जाता है। कोई मर्द ऐसी जगह पे काम करता है जहाँ पे गर्मी बहुत होती है, जैसे कि माइंस, ग्लास फैक्ट्री, तो उसको इनफर्टिलिटी भी हो सकती है। और ऑक्यूपेशन इसके अलावा मरीज का सोशो इकोनॉमिक स्टेटस के बारे में भी इंफॉर्मेशन देती है, क्योंकि सोशो इकोनॉमिक स्टेटस भी आपका लाइकलीहुड बताता है किसी बीमारी का कम या ज़्यादा होने का। और फाइनली आपको उस पेशेंट के बारे में इंफॉर्मेशन कौन दे रहा है, इन्फॉर्मेंट कौन है। ज़्यादातर मरीज जो खुद इंफॉर्मेशन देते हैं वो ज़्यादा रिलायबल होती है, और बच्चे के मामले में बच्चे की माँ जो इंफॉर्मेशन देती है वो ज़्यादातर सबसे ज़्यादा रिलायबल होती है। सोशो डेमोग्राफिक डेटा लेने के बाद आता है प्रेजेंटिंग कंप्लेंट, इसको चीफ कंप्लेंट भी कह सकते हैं। चीफ कंप्लेंट या प्रेजेंटिंग कंप्लेंट वो तकलीफ होती है जिसके वजह से मरीज आप तक आया है। जब आप उसकी चीफ कंप्लेंट लिख रहे होते हैं, सबसे ज़रूरी है कि आप उसको मरीज के अपनी भाषा में लिखें, कोई डायरेक्ट क्वेश्चन और मेडिकल जार्गन यूज नहीं करना है। और दूसरा, आपको जो एक से ज़्यादा अगर तकलीफ है तो उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखना है, मतलब जो पहले आया वो पहले लिखना है और जो सिम्टम बाद में आया है वो उसके बाद लिखना है। तो प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स कैसी दिखती है? एक लिस्ट ऑफ सिम्टम्स होती है और उसके आगे लिखा होता है कि ये कितने दिन से हैं, जैसे कि fever ten days, cough one week, difficulty in breathing, सांस लेने में तकलीफ चार दिन से। तो आप देख रहे हैं कि ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पहला दस दिन, सात दिन और चार दिन। इसके बाद आता है हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स या हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंटिंग इलनेस, इसको आप शॉर्ट में कई बार एच ओ पी I भी बोलते हैं। इसमें जो मरीज की चीफ कंप्लेंट्स हुई होती हैं, जो आपने पहले खाली एक लिस्ट बनाई थी, एक एक तकलीफ को डिटेल में पूछना होता है और पेशेंट को बोलने देना होता है कि आप बताइए ये तकलीफ कैसे शुरू हुई, उसके पहले क्या हुआ था, आप आखिरी बार कब बिल्कुल सही थे, फिर ये तकलीफ शुरू हुई आपको कैसे बढ़ी, क्या ये ठीक हो के बार बार होती है या लगातार बनी रहती है या पहले से बढ़ रही है या कम हो रही है। ये ध्यान रखना है कि जब आप ये पूछ रहे हैं तो कोई लीडिंग क्वेश्चन नहीं पूछना है कि आप उसके मुंह में आंसर दे रहे हैं, जवाब दे रहे हैं, ऐसा नहीं करना है, उसको बोलने देना है।
नहीं तो आप कुछ ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ बैठेंगे जिसपे पेशेंट कंफ्यूज हो जाएगा और वो कुछ का कुछ आंसर देगा और आपका गलत डायग्नोसिस बन जाएगा। तो सिम्टम के बारे में क्या क्या पूछना है, हर एक प्रत्येक सिम्टम के बारे में कि वो कैसे शुरू हुआ, क्या वो एक्यूट, सब एक्यूट या धीरे धीरे शुरू हुआ, या ये शुरू होने के पहले कुछ और बात हुई थी उसके बाद ये शुरू हुआ, फिर ये जो सिम्टम है ये एक जगह पे है या ये फैला फैला सा है या एक जगह से शुरू होकर कहीं और जाता है, जैसे कि कोई दर्द। फिर जब से ये शुरुआत हुई है तब से बढ़ रहा है या कम हो रहा है या वैसे बना हुआ है या बीच में आता और जाता रहता है। किन चीज़ों से आराम मिलता है और किन चीज़ों से तकलीफ बढ़ती है। इसका आपने क्या क्या ट्रीटमेंट लिया है अभी तक और उससे आपको कोई फायदा हुआ है या कोई नुकसान हुआ है। ये हम बार बार कह रहे हैं कि आपको हिस्ट्री मरीज के अपने शब्दों में लिखनी है और कोई मेडिकल टर्मिनोलॉजी यूज नहीं करनी है। अब हर सिम्टम के लिए अलग अलग क्वेश्चन होते हैं कि अगर दर्द है तो उसके बारे में एक सेट ऑफ क्वेश्चन होता है, खांसी है तो उसके बारे में एक अलग सेट ऑफ क्वेश्चन होता है। तो इस तरह के आपको ब्लॉग में मिल जाएँगे कि खांसी है तो क्या क्या पूछना है, दर्द है तो क्या क्या पूछना है। इस प्रकार से हर एक सिम्टम के बारे में कुछ सेट क्वेश्चन होते हैं, वो आपको पूछना है, वो आपको दूसरे ब्लॉग्स पे मिल जाएँगे। जब मरीज अपनी सारी बीमारी के बारे में डिटेल बता चुका, तब आपके दिमाग में जो जो बीमारी की लिस्ट आई है उसके हिसाब से आप अदर एसोसिएटेड सिम्टम्स पूछेंगे कि आपको ये तकलीफ भी थी क्या, ये बीमारी में जो सिम्टम होते हैं वो थे क्या, या आपको ये बीमारी शुरू होने से पहले ऐसा कुछ हुआ था क्या। तो इस तरह से आपकी बीमारी जो लिस्ट है उसको आप एक एक करके रूल आउट करेंगे या कंफर्म करेंगे। तो ज़्यादातर ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि इसमें मरीज आपको पता है कि हाँ हुआ तो था या नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। तो इस वाले क्वेश्चंस में एक हाँ उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना पेशेंट का ना बोलना। जैसे एक पेशेंट आया, उसने कहा कि मेरे को छाती में दर्द है पिछले तीन महीने से। तो उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन ये होगा कि क्या ये दर्द मेहनत करने से, फिजिकल मेहनत करने से बढ़ता है, या जब आप आराम से लेट जाते हो थोड़ी देर के लिए तो ये कम हो जाता है। अगर उसने बोला कि हाँ दोनों बातें सही हैं, दोनों के लिए हाँ बोला, तो हो सकता है कि उसको एंजाइना हो। और उसने कहा कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, तो हो सकता है कि एंजाइना ना हो, कोई और तकलीफ हो जिस वजह से छाती में दर्द है, जैसे कि चोट लगी हो या जोर से कोई सामान उठा लिया तो कोई मसल पुल हो गई हो। फिर आपने जब ये क्वेश्चन भी पूछ लिए तब आपको रिव्यू ऑफ ऑल सिस्टम्स करना है, क्योंकि आपके दिमाग में जो लिस्ट बनी है वो हो सकता है अभी अधूरी बनी हो, अभी आपकी नॉलेज पूरी नहीं है। तो आपको सारे सिस्टम्स, बॉडी के जो सिस्टम्स हैं उसके बारे में एक क्वेश्चन पूछना होता है, एक लिस्ट दी गई है, वो सारे पूछने होते हैं ताकि कोई भी एसोसिएटेड सिम्टम आप मिस ना करें। ऐसी एक लिस्ट लेक्चर के एंड में दी गई है और I hate P S M पे भी आपको मिल जाएगी। आप वो लिस्ट डाउनलोड कर लीजिए, प्रिंट आउट ले लीजिए, उससे सारे सिम्टम्स में से हर एक बॉडी सिस्टम से रिलेटेड पूछ लीजिए। सारी हिस्ट्री पेशेंट के अपनी लैंग्वेज में रिकॉर्ड होनी चाहिए।
इसके बाद आती है category history of past illness मतलब अभी जो बीमारी है, इसके पहले क्या क्या बीमारी आपको हुई थी। ये क्यों पूछना होता है? क्योंकि आपका जो करंट इलनेस है, जो अभी जिसके लिए मरीज़ आया है, हो सकता है कि उस पर उसका कोई असर हो। आप डायग्नोसिस बनाने में आपको आसानी हो जाए। उसके अलावा आपको ये भी पता लग जाएगा कि जब बीमारी होती है तो मरीज़ कैसे बिहेव करता है, वो पूरी दवाई लेता है कि नहीं लेता है तो आप अपनी ट्रीटमेंट उसके हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। एक एग्ज़ाम्पल है कि एक मरीज़ आया जिसको जोड़ों में दर्द था। पास हिस्ट्री पूछने में पता लगा कि उसको गोनोरिया हुआ था। उसका यूरिथ्रल डिस्चार्ज था और उसको गोनोरिया डायग्नोज हुआ था। तो अब जो आर्थराइटिस है वो गोनोकोकल आर्थराइटिस होने के चांस ज़्यादा है तो आपकी लिस्ट में सबसे ऊपर गोनोकोकल आर्थराइटिस हो गई। उसके बाद दूसरी आर्थराइटिस हुई है। दूसरा एग्जांपल है कि इसी तरह के हेडेक जो लेके पेशेंट आया है, वो पहले भी कई बार हो चुके हैं एक साइड पे तो हो सकता है कि यह डायग्नोसिस क्लस्टर हेडेक का केस हो। लेकिन जब आप पास हिस्ट्री पूछते हैं तो आपको बहुत ध्यान रखना है कि आप काउंटर चेक करें कि जो डायग्नोसिस लेके मरीज़ आया है पुराना, वो सही है कि नहीं। कई बार वो लूजली डायग्नोसिस टर्म यूज़ कर रहे होते हैं। जैसे कि एक व्यक्ति आया कि मेरे को छाती में दर्द है और जब पास हिस्ट्री पूछी गई तो उसने कहा कि हाँ मेरे को एंजाइना हुआ था पास में। तो आप एकदम से सोच लोगे कि हो सकता है ये भी एंजाइना हो, लेकिन जब उसको काउंटर चेक किया गया तो पता लगा कि उसको कुछ भारी सामान उठाने में छाती में दर्द हो गया था और उसके दोस्त ने, जो कि कोई मेडिकल भी नहीं था, उसने कहा कि अरे तेरे को तो एंजाइना हो गया। तो उसने आपको बताया कि मुझे पास हिस्ट्री ऑफ़ एंजाइना है तो काउंटर चेक करना ज़रूरी है। अच्छा आप पास हिस्ट्री में पूछेंगे क्या क्या? पहला क्वेश्चन, ये वाली तकलीफ़ पहले भी कभी हुई है? दूसरा क्वेश्चन, आपके दिमाग में जो लिस्ट बनना शुरू हो चुकी है, उन वो पहले कभी डायग्नोज हुआ है क्या उनमें से? क्योंकि अगर इनमें से कोई बीमारी पहले हो चुकी है तो हो सकता है कि आपके लिस्ट में वो बीमारी सबसे ऊपर आ जाए। पहले कभी अस्पताल में क्या भर्ती होना पड़ा है? होना पड़ा है तो क्यों? कोई बॉडी पर सर्जरी हुई है क्या किसी वजह से? कोई और मेजर बीमारी पहले हुई है क्या? और इसके अलावा जो कॉमन क्रॉनिक डिजीज होती हैं वो है कि नहीं, जैसे कि diabetes, hypertension, coronary heart disease, TB. ये लिस्ट डिपेंड करती है कि आप किस एरिया में प्रैक्टिस कर रहे हो, वहाँ पे कौन कौन सी कॉमन क्रॉनिक डिजीजेस हैं। पास हिस्ट्री का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ बताना चाहेंगे। एक हर्निया का मरीज आया, डॉक्टर ने उसकी हिस्ट्री ली, उसने कहा हाँ हाँ ठीक है, आपको तो हर्निया है, आपको ऑपरेशन हो जाएगा। ऑपरेशन कर दिया गया और एक मैश लगा दिया गया, लेकिन पास हिस्ट्री पूछना भूल गए, जिसमें कि उसकी पास हिस्ट्री थी कि उसको पेट की टीबी थी और उसने ट्रीटमेंट भी आधा अधूरा लिया हुआ था। और इस ऑपरेशन के बाद वो टीबी जो ऑलरेडी एक्टिव थी, उससे कॉम्प्लिकेशन हो गए, इंटेस्टिनल परफोरेशन हो गया, पेरिटोनाइटिस हो गई और वो मरीज बच नहीं पाया।
इसके बाद कैटेगरी है ट्रीटमेंट हिस्ट्री, उसने क्या क्या दवाई खाई है। आपको बहुत ध्यान रखना है कि आप एक्यूरेट हिस्ट्री पूछें कि उसने क्या क्या दवाई खाई है, क्योंकि ये पूछने का क्या फ़ायदा है, क्योंकि जो उसने दवाई खाई है उससे उसको कितना आराम मिला है या बढ़ गई बीमारी, आपको इससे क्लू मिल सकता है कि उसका अभी का जो तकलीफ है उसका डायग्नोसिस क्या है। जैसे कि एक मरीज ने कहा कि मैंने डायूरेटिक्स लिए हैं, उसके पास लिस्ट थी दवाइयों की, और उससे मेरे पेट की सूजन में आराम मिला है, तो आपको इमीडिएटली समझ में आया कि इसकी जो एसाइटिस है वो ट्रांसुडेटिव टाइप है, तो आप उन बीमारियों के बारे में सोचेंगे जिसमें ट्रांसुडेटिव जैसी एसाइटिस होती है और एक्सुडेटिव आप हटा देंगे। फिर वो जो उसने दवाई खाई है उसको उससे आराम अगर नहीं मिला तो आप जब उसका ट्रीटमेंट लिखेंगे तो कोई और दवाई लिखेंगे। फिर कई बार जो कंप्लेंट लेके पर मरीज आया है वो हो सकता है कि वो दवाई खा रहा हो उसकी वजह से हो, उसका साइड इफेक्ट हो, पर उसने आपको दवाई के बारे में नहीं बताया क्योंकि वो ये सोच नहीं पाया कि उस दवाई की वजह से मुझे ये तकलीफ हो रही है। कई बार दवाइयों से वो सिम्टम मास्क हो जाते हैं, दब जाते हैं, जिनके बारे में आप पूछना चाहते हो। आपके दिमाग में एक लिस्ट बनी है बीमारियों की, अब आप उससे रिलेटेड सिम्टम्स पूछ रहे हो, एसोसिएटेड सिम्टम पूछ रहे हो कि आपको ये तो नहीं है, वो तो नहीं है, वो उसको होना चाहिए था पर नहीं है क्योंकि वो एक ऐसी दवाई खा रहा है जिससे वो सिम्टम दब गए हैं। जैसे कि अगर कोई बीटा ब्लॉकर खा रहा है मरीज डायबिटीज का, तो उसको जो क्लासिक हाइपोग्लाइसीमिया के सिम्टम्स होते हैं वो नहीं होते, और आप पूछ पूछ के हार जाओगे कि आपको ये ये तो नहीं है, वो कहेगा नहीं है क्योंकि वो बीटा ब्लॉकर से दब गए हैं। उसके अलावा आप वही दवाई फिर से ना लिख दो, इसलिए भी जरूरी है दवाई पूछना। तो आपको पूछना ये है कि वो कौन कौन सी दवाई इस बीमारी के लिए खा रहा है, उसके अलावा वो वैसे ही कौन सी दवाइयाँ खा रहा है, और कोई बर्थ कंट्रोल पिल्स तो नहीं खा रहा, इसके अलावा कोई साइकोट्रोपिक ड्रग्स तो नहीं ले रहा। इसके अलावा आपको ये भी पूछना है कि कोई और तरह का ट्रीटमेंट तो नहीं हुआ है उसका, जैसे कि कोई ऑपरेशन। और फाइनली किसी भी ट्रीटमेंट से, कोई दवाई से उसको एलर्जी हुई है या पहले कभी, ये भी पूछना जरूरी है। फिर आती है फैमिली हिस्ट्री। उसमें आपको क्या क्या पूछना है, पहले घर में कौन कौन है और फैमिली में कौन कौन है। दूसरा, जो तकलीफ आपको है ऐसी तकलीफ क्या घर में किसी और को है? अगर है तो आप ये सोच सकते हैं कि कोई हेरिडिटरी डिजीज है क्योंकि इसी फैमिली में है, या घर में कुछ ऐसी गतिविधियाँ जो हो रही है उनमें से कोई गतिविधि से ये तकलीफ हो रही है। तीसरा पूछना है कि जो आपके दिमाग में बीमारियों की लिस्ट बनी थी अभी तक की हिस्ट्री में, उनमें से कोई फैमिली में है क्या, एक एक करके आप पूछेंगे, क्योंकि अगर उनमें से कोई भी फैमिली मेंबर्स में किसी को है तो आपकी लिस्ट में वो सब ऊपर आ जाएगी कि शायद इसको भी यही हो।
फिर पूछना है चौथा, घर में कोई मृत्यु हुई है क्या और उसका क्या कारण था। फिर कोई भी तरह की हेरिडिटरी बीमारी आपके फैमिली में है क्या। फिर पूछना है जो क्रॉनिक डिजीजेज आपके एरिया में है उनकी फैमिली हिस्ट्री के घर में किसी को हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, टीबी वगैरह तो नहीं है। और फाइनली आपको ये पूछना, आपको असेस करना है कि घर में किसी तरह से कोई स्ट्रेस तो नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे, कई बार बच्चे जिनको बार बार हेडेक करके आ रहे हैं, हो सकता है कि वो हेडेक का रीज़न स्ट्रेस हो। घर में बहुत लड़ाइयाँ होती हैं, माँ बाप साथ नहीं रहना चाहते, तो बच्चा परेशानी में हो और इस वजह से उसको हेडेक करके रिपोर्ट कर रहा है। अगली कैटेगरी है ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री। इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? कई बार डायग्नोसिस बनाने में काम आती है। जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया, कोई इनफर्टिलिटी का मरीज है और वो ऐसी जगह काम करता है जहाँ हाई टेम्परेचर्स हैं, तो हो सकता है वही उसकी वजह से इनफर्टिलिटी उसको हो। सेडेंट्री ऑक्यूपेशन जो होती हैं उससे कोरोनरी हार्ट डिजीज, हाइपरटेंशन ये होने का खतरा ज़्यादा रहता है। इसके अलावा एक ऑक्यूपेशनल लिंक हो सकता है आपको सीधे डायग्नोसिस पे ले जाए, जैसे कि एक जवान आदमी बार बार निमोनिया लेके आ रहा है या निमोनिया पहली बार भी लेके आया है और आपको आपको पता लगा कि वो जू में बर्ड्स को हैंडल करता है, तो हो सकता है उसको सिटाकोसिस हो। सिटाकोसिस निमोनिया आप पढ़ेंगे जब आप अपने सेमेस्टर में आगे बढ़ेंगे। ये भी हो सकता है कि जो बीमारी आपके दिमाग में आ रही हो उसकी वजह से जो ऑक्यूपेशन मरीज कर रहा है उसके लिए वो फिट ना हो, तो आप उसको बताएँगे कि ऑक्यूपेशन चेंज कर लें। जैसे कि अगर कोई मिर्गे का मरीज है तो उसको ट्रक ड्राइवर नहीं होना चाहिए। अगर डीप सी ड्राइविंग करता है तो आपको उसे कहना है कि आप अपनी ऑक्यूपेशन चेंज करिए। कई बार वो जो ऑक्यूपेशन में है वहाँ पे उसको आप प्रोटेक्टिव मेजर्स एडवाइस कर सकते हैं जो जिस जॉब में है उसमें ही। अगर कोई पहली बार कोरोनरी हार्ट डिजीज कैसे डायग्नोज होता है तो आपको ये बताना होगा कि आप जहाँ पे काम करते हैं आप मालिक से बोलिए कि मुझे ऐसा काम दे दो जो मैं बैठे बैठे कर सकूँ। फिर ऑक्यूपेशन से ये भी पता लग सकता है कि उसकी आर्थिक स्थिति क्या है। आर्थिक स्थिति के हिसाब से भी जो डिजीज होने का लाइकलीहुड है वो कम या ज़्यादा होता है। अगर ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री ठीक से नहीं ली गई हो तो कई बार ऑक्यूपेशनल डिजीज मिस हो जाएगी और आप किसी और वजह से उस डिजीज को कहोगे ये इस वजह से हो रही है और आप ट्रीट करते रहोगे, लेकिन क्योंकि वो ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर उसको चल रहा है लगातार, वो डिजीज ठीक नहीं होगी। इसलिए आपको ये जरूरी पूछना है कि वो क्या काम करता है और इसके पहले क्या काम करता था, और जो जिस भी जगह पे काम जैसे बैंक में काम करता है या जहाँ भी जाता है किस तरह की जॉब करता है। एक आदमी कह रहा है कि मैं बैंक में काम करता हूँ, वो क्लर्क भी हो सकता है और वो वहाँ पे सफाई भी कर सकता है जहाँ पे उसको फिजिकल एक्टिविटी काफ़ी है और अलग अलग फ्लोर पे ऊपर नीचे।
आठवीं कैटेगरी है डाइटरी हिस्ट्री। इसमें आप पूछिए कि आप वेजिटेरियन हैं और या नॉन वेजिटेरियन है। नॉन वेजिटेरियन है तो हफ़्ते में कितनी बार नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, क्योंकि वो बोलते हैं हम नॉन वेज हैं और पता लगता है कि महीने दो महीने में एक आध बार बनता है, तो उसका कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। खाने में फ्रूट और वेजिटेबल कितना लेते हैं, कोई स्पेशल डाइट पे तो नहीं है किसी वजह से, तो आपको पता लग सकता है कि शायद ये पहले ये डायग्नोसिस इनका बना था। खाना बनाते हैं उसमें कितना घी तेल डालते हैं, किस प्रकार का घी तेल डालते हैं, नमक कितना इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको लगता है कि डिजीज़ किसी न्यूट्रिशन डेफिसिट या ओवर न्यूट्रिशन की वजह से है तो आप डिटेल न्यूट्रिशन हिस्ट्री लेंगे। आपको लग रहा है कि इसको आयरन डिफिशियंसी अनीमिया है तो आप असेस करने की कोशिश करेंगे कि पिछले चौबीस घंटे में जो भी खाया है उसका अप्रॉक्सीमेट आयरन कंटेंट कितना था। इसी तरह से आपको लगता है कि जो न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स हैं वो थायमिन डिफिशियंसी की वजह से हो सकते हैं, तो आप असेस करेंगे कि थायमिन रिच फ़ूड कितना खाया है पिछले 24 घंटे में, तो आपको डिटेल हिस्ट्री लेनी पड़ेगी। कुछ केसेस होते हैं जैसे कि अंडर फाइव बच्चा है या प्रेग्नेंट फीमेल है, आपको डिटेल हिस्ट्री लेनी ही लेनी है और इसके लिए आप 24 four hour recall method use कर सकते हैं। इसमें आप पिछले 24 घंटे में क्या खाया ये पूछते हैं और असेस करते हैं कि कैलोरी, प्रोटीन और आयरन कितना लिया है इसने पिछले 24 घंटे में। और आप प्रेजेंट जब करते हैं ये वाली हिस्ट्री तो बताते हैं कि जो रिकमेंडेड इनटेक है कैलोरी का उससे इतना परसेंट कम है, प्रोटीन का जो रिकमेंडेड इनटेक है उससे इतना परसेंट कम है और आयरन का इतना परसेंट कम है। और ये 24 four hour recall method कैसे करना है ये आपको दूसरे ब्लॉग में। अगली कैटेगरी है पर्सनल हिस्ट्री। इसमें आप पूछेंगे क्या वो स्मोक करता है, करता है तो कितनी सिगरेट या बीड़ी पूरे दिन में करता है और कब से स्मोक कर रहा है। फिर किसी और तरह से तंबाकू इस्तेमाल करता है क्या, चबाने का या मुँह में रखने का। फिर अल्कोहल कंजम्पशन, शराब कभी पी है क्या, पीता है क्या, कितनी पीता है। इसके लिए आप केज क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, आपको पता लगेगा कि क्या वो अल्कोहल पे डिपेंडेंट हो चुका है कि नहीं। अगर हो चुका है तो आपको उसको भी हैंडल करना है। फिर आप पूछेंगे कि नींद सही से आती है कि नहीं, पेशाब सही से आता है कि नहीं और पैखाना ठीक से आता है कि नहीं। इन चीज़ों में कुछ रिसेंट चेंज नहीं हुआ है, जैसे कि आपने किसी सांस लेने की तकलीफ वाले पेशेंट में ये पूछना भूल गए कि ऑर्थोपनिया तो नहीं है, पर अब आप जब पूछेंगे पर्सनल हिस्ट्री में कि नींद कैसी आती है तो बोलेगा नींद तो आती नहीं है मुझे, मैं जैसे ही लेटता हूँ मेरी सांस उखड़ जाती है और मुझे बाहर भागना पड़ता है, खिड़की खोल के सांस लेनी पड़ती है। तो आप ये पहले पूछना भूल गए थे, पर आपने जब नींद के बारे में पूछा तो आपको वो मिस्ड सिम्टम्स आपने रिकॉर्ड कर लिए। इसी तरह प्रकार से यूरिनरी आपने पूछा तो हाँ हाँ मेरे को बाकी सब ठीक है, लेकिन यूरिन जो है पत्ती धार आती है, रुक रुक के आती है। तो आपकी कहीं पे भी हिस्ट्री में प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया के बारे में नहीं आया था, पर आपने यहाँ पे पकड़ लिया।
इसी प्रकार से टट्टी ठीक से आती है कि नहीं आती, बराबर आती है कि नहीं आती। रिसेंटली इनमें नींद में और यूरिनरी हैबिट में, बाउल हैबिट में कुछ चेंज तो नहीं हुआ है। इसके अलावा आप रहन सहन असेस कर सकते हैं, क्योंकि कई बार वो कहाँ रहता है, वहाँ का पानी, हवा हवा पानी कैसा है, इससे भी बीमारी हो सकती है या बीमारी बढ़ सकती है, तो आप पूछ सकते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है कि कोई ओल्ड लेडी है, हिप फ्रैक्चर के साथ आई है, तो उसका मैनेजमेंट डिपेंड करता है इस पर कि वो किस प्रकार के घर में रहती है, क्या वहाँ पे उसको ख्याल रखने वाला कोई है कि नहीं है, उसका जो घर है वो एक बुजुर्ग व्यक्ति के लिए रहने लायक है कि नहीं है। इस तरह की चीज़ें आप पर्सनल हिस्ट्री में पूछ। यदि मरीज फीमेल है तो आप पूछेंगे मेंस्ट्रुअल हिस्ट्री। इसमें क्या क्या पूछेंगे? एज एट मेनार्की, साइकिल्स कितनी रेगुलरली आती हैं, एक साइकिल कितनी लंबी होती है और कितने दिन तक ब्लीडिंग होती है, एक ब्लीडिंग में, एक बार के ब्लीडिंग में अप्रोक्सीमेटली कितना ब्लड लॉस होता है, आखिरी बार महीना कब आया था। कई बार हो सकता है कि आपको प्रेगनेंसी रूल आउट करनी हो, क्योंकि आप जो ट्रीटमेंट देना चाहते हैं वो प्रेग्नेंट को नहीं दिया जा सकता। दूसरा, आपको पता लगे कि ये तो प्रेग्नेंट है, इसको जो आखिरी महीना तो तीन महीने पहले आया था, तो सारी भी बीमारियाँ जो बता रही है वो तो इस वजह से ही हुआ है। यदि वो औरत पोस्ट मीनोपॉजल है, उसको मीनोपॉज हो चुका है, तो आप पूछेंगे age of menopause, post menopausal bleeding और पोस्ट मीनोपॉजल सिम्टम्स। फीमेल में आप ऑब्स्टेट्रिक हिस्ट्री भी लेंगे। इसमें क्या क्या पूछेंगे? नंबर ऑफ प्रेगनेंसीज या डिलीवरीज जो हुई हैं वो कैसे हुई हैं, नेचुरल, सिजेरियन या असिस्टेड, और कहाँ हुई हैं, घर पे कि किसी इंस्टीट्यूशन में। एबॉर्शंस हुई हैं क्या, कितनी हुई हैं, स्पॉन्टेनियसली हुई हैं या इंड्यूस की गई हैं, इंड्यूस की गई हैं तो क्यों की गई हैं, कितने बच्चे आपके पास हैं, उनकी क्या क्या उम्र है और सबसे छोटा बच्चा कितने साल का है। उसके अलावा आप पूछेंगे कि आपको कोई एंटीनेटल प्रॉब्लम हुई थी क्या, जैसे कि जब आप प्रेग्नेंट थे तो एक्लेम्सिया या डायबिटीज़ हुई थी क्या, डिलीवरी के दौरान कोई तकलीफ हुई थी क्या, जैसे कि प्रोलॉन्ग लेबर, या इमीडिएटली बाद में कोई तकलीफ हुई थी जैसे पोस्टपार्टम हेमरेज। जो कैटेगरीज जिसके अंतर्गत हमको हिस्ट्री लेनी है हमने डिस्कस की है, वो एक जनरल कैटेगरी, मतलब किसी भी पेशेंट में आप पूछते हैं। उसके अलावा कुछ स्पेशल केसेस होते हैं जिनमें कुछ और भी कैटेगरीज होती हैं जो आपको पूछनी होती है, जैसे कि एक पाँच साल से छोटा बच्चा, तो उसमें आपको उसकी बर्थ हिस्ट्री पूछनी होती है, वो कहाँ पैदा हुआ, सिजेरियन हुआ तो क्यों हुआ, एकदम से पैदा होते ही रोया कि नहीं, उसकी फीडिंग हिस्ट्री पूछनी है, इम्यूनाइजेशन हिस्ट्री पूछनी है, कितने टीके लगे, कैसे लगे, डेवलपमेंटल हिस्ट्री पूछनी है। और स्पेशल केसेस के एग्जाम्पल हैं एक बुजुर्ग व्यक्ति, एक साइकेट्रिक पेशेंट, तो इनमें आपको एडिशनल कैटेगरीज भी पूछनी है जो कि अलग, इसके लिए जो अलग ब्लॉग या लेक्चर है उनमें आपको मिल जाएंगी।
अब आपने पूरी हिस्ट्री ले ली तो हम इसका क्या अर्थ लगाएँ, इसे हम डायग्नोसिस कैसे बनाएँ? आप ये जान के हैरान रह जाएँगे कि अगर बहुत अच्छे से हिस्ट्री ली गई है, कोई पीस ऑफ इंफॉर्मेशन मिस नहीं हुआ है, तो खाली हिस्ट्री के बेसिस पे भी डायग्नोसिस बन सकता है। आप जो अपने हिस्ट्री ली है उसको एनालाइज करते हैं, ये उसी तरह का काम है जैसे एक जासूस काम करता है, उसको जो क्लूज मिलते हैं उससे वो ये डिड्यूस करता है कि कातिल कौन है, कल्प्रिट कौन है। इसी प्रकार से क्या क्या सिम्टम है, कैसे कैसे वो बढ़ रहे या कम हो रहे हैं, और उसके अलावा एसोसिएटेड सिम्टम जो आपने पूछते हैं, आप इस स्टेज पे ये पता लगा सकते हैं कि कौन सा सिस्टम इन्वॉल्व है। अगर आप डायग्नोसिस भी नहीं बना पाते, कम से कम आप ये को पता लग जाएगा कि बॉडी का कौन सा सिस्टम इन्वॉल्व है या क्या पैथोफिजियोलॉजी है। धीरे धीरे जब किसी की मेडिकल नॉलेज बढ़ती है और क्लिनिकल एक्सपीरियंस बढ़ता है तो ये जासूसी कैपेबिलिटी बढ़ती जाती है। शुरुआत में ही लेकिन आपको एनालिसिस करना आ जाता है। अगर आपकी मेडिकल नॉलेज अभी इतनी नहीं है, आप थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में हैं, तो भी आप जब हिस्ट्री को एनालाइज करेंगे तो आप काफ़ी क्लूज मिल जाएँगे। कम से कम किस तरह की पैथोलॉजी है ये पता लग जाएगा, या बॉडी का कौन सा ऑर्गन इन्वॉल्व है ये पता लग जाएगा, या कौन सा सिस्टम इन्वॉल्व है ये आपको समझ में आ सकता है। और एक अच्छी हिस्ट्री लेने के लिए कॉमन सेंस क्वेश्चंस भी बहुत ज़रूरी होते हैं, और उससे आपको ये पता लग सकता है कि अगर ये तकलीफ है तो फिर वो वो भी साथ में है क्या, ये जब आप पूछते हैं तो आप नेचर ऑफ डिसऑर्डर पता कर सकते हैं, अगर आप पूरा डायग्नोसिस नहीं भी बना सकते तो भी। और इस हिस्ट्री को अगर आपको कोई सीनियर को प्रेजेंट करें तो वो हो सकता है आपकी इस डिटेल्ड हिस्ट्री के बेसिस पे पूरा डायग्नोसिस बना सकते।
यहाँ पे वो लिस्ट दी गई है जो हर बॉडी सिस्टम के अंतर्गत आप क्वेश्चंस पूछेंगे, जिसको कहते हैं रिव्यू ऑफ सिस्टम्स, ताकि आपकी कोई एसोसिएटेड सिम्टम मिस ना हो जाए जब आप हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंट इलनेस ले रहे हैं। तो हर बॉडी सिस्टम के हिसाब से इसमें क्वेश्चंस दिए गए हैं। ये लिस्ट आप डाउनलोड भी कर सकते हैं I hate P S M dot com से।